क्या निर्भया की माँ सोना के पलंग पर पैदा किया था और ये सिंपी कुमारी की माँ मैंने जमीन पर पैदा किया था? यहाँ की सरकार और बिहार पुलिस को मैं बताना चाहता हूँ कि कायराना हरकत से बाज आ जाइए, अन्यथा हम लोग उग्र आंदोलन करेंगे। ये अभी झांकी है और आगे की लड़ाई अभी बाकी है। पुलिस प्रशासन सरकार जो है जातिवाद करने पे तुला है, जाति देख करके कार्रवाई करता है, यहाँ तक कि न्यायालय भी जाति देख करके फैसला देता है। हम लोग पूरे भारत में मूल निवासी अंबेडकरवादी विचारधारा के जितने भी लोग हैं, बिहार सरकार और न्यायालय से मैंने प्रताड़ित हैं, त्राही माम है।
देखिए, एक के बाद एक बिहार में जो है दलितों पर जो है जुल्म शोषण थमने का नाम नहीं ले रहा है। फिलहाल इस कड़ी में हम पहुँचे हैं बिहार के नालंदा जिला के तेल्हाड़ा में, जहाँ पर पंद्रह साल की मासूम के साथ दरिंदगी की जाती है और उसके बाद जो है उससे पेड़ पर लटका कर उसे मार दिया जाता है। इसको लेकर भीम आर्मी के लोगों में आक्रोश है और इसी आक्रोश को लेकर ये थाना घेराव करने के लिए आज पहुँचे हैं और थाना घेराव से पहले एक फील्ड में सभी लोग इकट्ठा हुए हैं। जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर जो है आ, क्यों ये यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। कहेंगे सर, किस लिए आए हैं आप लोग यहाँ पर?
सबसे पहले तो मैं आपको चैनल को क्रांतिकारी नमो बुद्धाय जय भीम नीला सलाम करता हूँ। हम लोग आज यहाँ तेल्हाड़ा थाना का घेराव करने के लिए आए हैं, इसीलिए कि अनुसूचित जाति पर अत्याचार बढ़ गया है और आज से लगभग चार पाँच महीना हो गया है जो इंटर की छात्रा सिंपी कुमारी को यहाँ के असामाजिक तत्व के लोगों ने उसे बलात्कार करके और पेड़ में लटका करके फांसी देकर मार दिया गया। और यहाँ के मंत्री और विधायक और सांसद यहाँ तक कि पोस्टमार्टम जो किया डॉक्टर को भी किन लिया और तेल्हाड़ा थाना को भी किन लिया। और ये नीतीश कुमार जी का जो सरकार है, अनुसूचित जाति विरोधी सरकार है, ये O B C S C S T अल्पसंख्यक माइनॉरिटी वाले लोगों को पूरे बिहार राज्य में मरने के लिए छोड़ दिया है। एक भी कार्रवाई नहीं करता है, एक भी बिहार पुलिस सुनता नहीं है, पीड़िता का दर्द नहीं समझता है। क्या निर्भया की माँ सोना के पलंग पर पैदा किया था और ये सिंपी कुमारी की माँ मैंने जमीन पर पैदा किया था, इसीलिए कार्रवाई नहीं किया जा रहा है। यहाँ पूरे बिहार राज्य में मनुवादियों का सरकार है और अनुसूचित
आपराधिक न्याय की सरकार कही जा रही है, कार्रवाई और सुनवाई वाली सरकार है।
कार्रवाई सुनवाई तो हो ही नहीं रहा है। यहाँ बिल्कुल कान में तेल डाल करके पुलिस और सरकार सोया हुआ है और अपराधियों को बचाने में लगा हुआ है और केस को फॉल्स करने पर तुला हुआ। छह लाख में डॉक्टर थाना को कीना गया है। पीड़िता परिवार जो मैंने दर दर की ठोकर खा रहा है, लेकिन आज तक एक भी अपराधी को अरेस्ट नहीं किया गया है। ये बहुत निंदनीय बात है। यहाँ की सरकार और बिहार पुलिस को मैं बताना चाहता हूँ कि कायराना हरकत से बाज आ जाइए, अन्यथा हम लोग उग्र आंदोलन करेंगे। ये अभी झांकी है और आगे की लड़ाई अभी बाकी है।
आ, कितना दिन का घटना का हो गया सर?
ये लगभग चार से पाँच महीना घटना का हो गया है, लेकिन आज तक एक भी नामजद अपराधी को अरेस्ट नहीं किया गया है। ये बहुत निंदनीय बात है।
क्या क्या लगता है कि अ, पुलिस प्रशासन भी जातिवाद कर रही है, जाति देखकर न्याय दे रही है?
चलिए क्या
पुलिस प्रशासन सरकार जो है जातिवाद करने पे तुला है, जाति देख करके कार्रवाई करता है, यहाँ तक कि न्यायालय भी जाति देख करके फैसला देता है। हम लोग पूरे भारत में मूल निवासी अंबेडकरवादी विचारधारा के जितने भी लोग हैं, बिहार सरकार और न्यायालय से माने प्रताड़ित हैं, त्राही माम है। इसीलिए हम चाहते हैं पूरे भारत में कॉलेजियम सिस्टम को ख़त्म किया जाए और वहाँ अंबेडकरवादी विचारधारा का जज बनाया जाए और जितना भी है भारत में अंबेडकरवादियों की सरकार होनी चाहिए, मनुवादियों की सरकार नहीं चलेगा, क्योंकि संविधान हमारा जाग चुका है। हक और अधिकार के लिए हम लोग लड़ने के लिए तैयार हो चुके हैं।
चलिए क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम हुआ रंजीत कुमार चौधरी, आईजे आज़ाद समाज पार्टी, कांशीराम बिहार प्रदेश सचिव, संविधान रक्षक, भीम आर्मी।
चलिए क्या कहेंगे सर आप लोग?
सबसे पहले मैं आपका चैनल को धन्यवाद देता हूँ। ये जो घटना घटी है निशानपुर में, तेल्हाड़ा थाना के निशानपुरा गांव में ये घटना घटी है। ये आज से चार महीना पहले घटना घटी है। इसमें जितने भी अभियुक्त हैं, बाय नेम्ड हैं, उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई है, क्योंकि ये खास जाति से आते हैं। खास जाति क्या है कि जो संसद है उसी जाति से आते हैं, जो यहाँ का संसद है उसी जाति से आते हैं, यहाँ तक कि यहाँ का जो मुखिया है नीतीश जी उसी जाति से आते हैं, इसीलिए इनको बचाया जा रहा है और इसी के अंतर्गत आज तक इसकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। अगर आज गिरफ्तारी हो जाती तो आज हमको तेल्हाड़ा थाना को घेराव करने की ज़रूरत नहीं होती। और यहाँ तक कि इन्होंने छः लाख रुपया में लेकर सौदा किया है और इसीलिए अपराधी अभी तक खुलेआम घूर रहा है और उसकी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। इसीलिए हम लोग सिंपी को न्याय दिलाने के लिए हम लोग आज यहाँ बहुजन लोग इकट्ठित हुए हैं कि ताकि बहन शिल्पी कुमारी का न्याय मिले।
चलिए क्या नाम हुआ आपका सर?
मैं रामदेव चौधरी, <coughs> डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संघर्ष विचार मंच के प्रदेश अध्यक्ष।
चलिए क्या कहेंगे आप?
देखिए, मेरा नाम विकास कुमार हो, मैं गौरी चक का रहने वाला हूँ। मैं इस पर यही कहना चाहता हूँ कि सबसे पहला बात है कि मेरे ही बहन का रेप हुआ। मान लिया जाए कि अगर एस सी एस टी का है ए, अगर रेप हुआ तो वो दूसर का बहन का नहीं हुआ है, हम लोग का बहन को हुआ है। इस चीज़ पर हम लोग को खास करके एस सी एस टी का लोगों को सोचना चाहिए कि आज उस बहन के साथ हुआ तो कल मेरी बहन के साथ होगा। सबसे पहले बात बता देना चाहता हूँ कि S C S T act में जब केस दर्ज होता है तो उसमें नियमावली है कि साठ दिन में आरोप पत्र दाखिल करना होता है, लेकिन साठ दिन हो चुका है, उसमें अभी आरोप पत्र दाखिल नहीं, गिरफ्तारी नहीं। सबसे पहला बात है कि 2018 से जो इसमें कानून में संशोधन किया गया है, संशोधन किया गया है, इस चीज़ पर अत्याचार बढ़ गया है। मामला है कि जैसे एस सी एस टी का मामला है, एस सी एस टी में तुरंत गिरफ्तारी था, लेकिन तुरंत गिरफ्तारी न करके जांच किया जाए, और जांच करने के बाद ही जांच जैसे तो हो नहीं रहा है, ये क्राइम बढ़ रहा है। जैसे एक हुआ, अब उसका परिवार को है जो डरा धमका कर केस मारने जो तो मार देंगे, ये कर देंगे, पीड़िता परिवार है जो डर जाता है। खास करके हम लोग का बैकग्राउंड क्या है, हम लोग का समाज में डरता है, इसीलिए जुल्म करने वाला से सबसे ज़्यादा दोषी सहने वाला होता है। एक बात मैं बता देना चाहता हूँ कि पुलिस प्रशासन अपना कान के दोनों सुराग खोल के सुन ले। जिस दिन हम लोग डर रहे थे, डर रहे थे, अब डरेंगे नहीं, अब लड़ने की ज़रूरत है। सबसे पहली बात कि एडीजी कमज़ोर वर्ग, एडीजी कमज़ोर वर्ग जो पटेल भवन में है, आल बिलाल जो मैडम है, वो क्या वहाँ कर रहे हैं। हम लोग खास कर
चलिए, यहाँ पर आप आए हैं, डीजी को छोड़ दीजिए, यहाँ पर आप लोग आए हैं, क्या करने के लिए आए हैं?
यहाँ आए हैं, हम लोग को बहन को न्याय मिलना चाहिए और सही सही से जांच कर साठ दिन से ज़्यादा हो चुका है, आरोप पत्र दाखिल कर उसका एक चार का सुरक्षा मुहैया कराया जाए और उसको मुआवजा दिया जाए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। देखिए सभी लोग के अंदर जो है आक्रोश है और इसको लेकर देखिए कि लगातार जो है ये लोग कर रहे हैं।
एक चीज सर, एक चीज मैं बोलना चाहता हूँ, अगर नीतीश कुमार के बेटी के साथ इस तरह से किया जाता तो नीतीश कुमार चुप बैठता। अगर यही यही हरकत सरवन विधायक के बेटी के साथ किया जाता तो क्या आज सरकार चुप बैठती? अगर कौशलेंद्र सांसद के बेटी के साथ अगर इस तरह से हरकत किया जाता तो क्या सरकार चुप बैठती? क्योंकि ये सरकार जाति देख करके न्याय दिलाता है और कार्रवाई करवाता है। ये गुंडा और अपराधी को संरक्षण दे रहा है सरकार। इससे हम लोग भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी बहुत दुखी है। इसका ईंट का जवाब हम लोग पत्थर से देने के लिए तैयार हैं।
चलिए, तो देखिए सभी लोगों में जो है आक्रोश है और उसी आक्रोश को लेकर देखिए कि तमाम लोग जो है भीम आर्मी के बैनर तले यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं ताकि जो सिंपी लड़की है जिसको दुष्कर्म करके उसे मार दिया गया, उसको न्याय दिलाने के लिए तमाम लोग जो है आप देखिए यहाँ पर एकत्रित हुए हैं।